कहते हैं जब मौका हो तो बाजी मार लेनी चाहिए, टाइम निकल जाता है और हम हाथ मलते रह जाते हैं। सबसे पहले तो आप सबका स्वागत है, दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं सभी को सहपरिवार। I hope आप इंजॉय कर रहे होंगे, लेकिन मैं अपने काम को अपनी पूजा मानता हूँ, इसलिए आज भी काम कर रहा हूँ। उसके बाद दीपावली एंजॉय करेंगे। आप सबके लिए सुनहरा मौका, scholarships आती रहती हैं सभी बच्चों के लिए जो ट्वेल्थ में है, ग्रेजुएशन में है, पोस्ट ग्रेजुएशन में है, डिप्लोमा कर रहे हैं, पढ़ाई कंप्लीट कर रहे हैं, उन सब के लिए। बट होता क्या है कि टाइम बहुत कम होता है, किसी scholarship के लिए वन मंथ होता है, किसी के लिए पंद्रह दिन। तो जस्ट अभी कुछ डेट्स खत्म होने वाली हैं। जब आप ये वीडियो देख रहे हो, अगर आपने वीडियो देखने में देर कर दी तो हो सकता है कुछ डेट चली भी गई, इसलिए वीडियो फटाफट से देख लो। कहीं पर लास्ट डेट इस मंथ के एंड की है, कहीं पर अभी पाँच दिन बचे हैं, कहीं पर अभी दो ही दिन बचे हैं। तो आ, सब लेटेस्ट इन जो भी आपकी scholarships है मैं आप सबके लेकर आ चुका हूँ। टॉप फाइव scholarship आज आपको बताऊंगा जो अपॉर्चुनिटी है। आप कहीं पर तीस हज़ार मिल रहे हैं, कहीं पर पचास हज़ार, कहीं पर आपकी पूरी फीस मिल रही है, तो कहीं पर लाख रुपए मिल रहे हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हो लेटेस्ट scholarships जो ऑल ओवर इंडिया से है, boys and girls welcome back again, this is Gaurav Bhardwaj here for a new video of accounting Guruji. Let get started. देखो scholarship बहुत सारी आती है, लेकिन जब scholarships खास हो तो सबसे पहले आपको अपने इस चैनल accountingguruji पर मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे इंटर्नशिप्स की बात करते हैं हम, scholarship की बात करते हैं, करियर गाइडेंस की बात करते हैं, जॉब्स की बात करते हैं और स्टडी के साथ how can you get a skills उसकी बात करते हैं। अभी बात करता हूं मैं बीकॉम वाले बच्चों के लिए। सबसे पहले scholarship उनके लिए है कोटक लाइफ इंश्योरेंस, आप सभी जानते होंगे, पहली बार बता रहा हूँ scholarship मैंने पहले नहीं बताई, ठीक है। इसकी लास्ट डेट की अगर पहले बात कर लूँ तो सत्रह दिसंबर लास्ट डेट है, बहुत टाइम पड़ा है, टेंशन फ्री होकर भर देना। यहाँ पर बीकॉम वाले बच्चे ही भर सकते हैं, वो भी वो जो बीकॉम फर्स्ट ईयर में हो। अगर आप नहीं हो तो रुको रुको, अभी और भी scholarships हैं, टोटल पाँच बता रहा हूँ, थोड़ा वीडियो आगे करके देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पर दो स्टेट्स बोले इन्होंने, तमिलनाडु और महाराष्ट्र। अगर आप इन दो से बिलोंग करते हो और बीकॉम के फर्स्ट ईयर में हो, और कॉलेज की भी लिस्ट दे रखी है यहाँ पर, अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे आप सीधा ले सकते हो। तीन साल तक तीस हज़ार रुपये पर साल, यानी कि नब्बे हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। तीस हज़ार अभी, तीस हज़ार नेक्स्ट ईयर, उससे तीस हज़ार नेक्स्ट ईयर। डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हो, सिंपल अप्लाई करिए। अगर रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो कोई खास रिक्वायरमेंट्स नहीं है। एलिजिबिलिटी बस यही है कि आपके टेंथ ट्वेल्थ में सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स हो और आपकी पेरेंट्स की एनुअल इनकम चार लाख से कम हो। If you can apply तो अगर यहाँ पे आप देख लें। बाकी कॉलेज की लिस्ट दे रखी है, आप इनमें से किसी में अप्लाई कर रहे हो तो आपको प्रायोरिटी भी दी जाएगी। सो अप्लाई का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके इजीली अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी बड़ी कंपनी है कोटक लाइफ इंश्योरेंस, जो हर साल अपने फाउंडेशन से scholarships प्रोवाइड करती है।
नेक्स्ट Scholarship की बात कर लें तो उसका नाम आता है दोस्तों बढ़ते कदम Scholarship. ये जो बढ़ते कदम है ये एक लाख रुपए तक की Scholarships प्रोवाइड करा रहे हैं। यहाँ पे आपके लिए थोड़े से दुख की बात कह लो या अच्छी बात कह लो कि आप देर आए पर दुरुस्त आए, 20 नवंबर लास्ट डेट है। मुश्किल से आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ एक हफ्ता भी नहीं बचा है, तो हो सकता है आप ये वीडियो 20 नवंबर के बाद देख रहे हो, तो आप और वीडियोस देखो और Scholarship आपको मिलती रहती है और ट्राई करके देख लो कि अब तक डेट बढ़ चुकी हो अब तक। यहाँ पर तीस हज़ार रुपये का बेनिफिट्स आपको मिल सकता है। यहाँ पर देखो जो ट्वेल्थ पास आउट है उनके लिए भी है, जो करंटली ट्वेल्थ में ट्वेल्थ पास आउट किया है ग्रेजुएशन कर रहे हैं उनके लिए भी है, जो स्टूडेंट डिसेबिलिटी से हैं उनके लिए भी है। प्रोफेशनल डिग्री पे एक लाख रुपए तक मिल सकते हैं। अब पहले नॉर्मली आपको बताते हैं, डिटेल पे चलते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ कोर्सेज हैं, अगर आप इन कोर्स में से किसी पर भी अप्लाई कर चुके हो या करने वाले हो तो आप Scholarship में एलिजिबल हो। पहले आता है M B B S, B Arch, nursing, B A L L B, fashion, B B A, B C A और इसके अलावा बी टेक। इन सभी कोर्सेज में आप अगर अप्लाई कर रहे हो और वो भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से इंडिया की, और आपके एटलीस्ट ट्वेल्थ में सेवेंटी परसेंट मार्क्स रहे हैं और आपकी फैमिली की इनकम साठ सॉरी छः लाख से कम है annual income, so you can apply. ठीक है, दूसरी बात कर लेते हैं, ये है आपका सेम यही, यहाँ पर भी सेम यही फंडा है। और जो डिसेबिलिटी वाली है उसमें भी इन्होंने बोला है कि आपको यहाँ पर मिल सकता है इजीली। यहाँ पे लिखा हुआ है प्रीफरेंस दिया जाएगा गर्ल्स स्टूडेंट्स को बढ़ते कदम के लिए, ठीक है, और प्रायोरिटी दी जाएगी स्टूडेंट्स को जो किसी एक्सपीरियंस हुआ है क्राइसिस में, लॉस हुआ है, कोई भी क्राइसिस हो सकता है उस बेसिस पर। तो ये थी हमारी सेकंड Scholarships. अब चलते हैं अपनी थर्ड Scholarship की तरफ। थर्ड Scholarships आती है आपकी ONGC की तरफ से। ONGC जानते ही होंगे, गवर्नमेंट कंपनी है, PSU कंपनी है। ये भी हर साल अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा Scholarship के नाम पर बच्चों को देते हैं। तो इनमें Scholarship स्कॉलर पोर्टल इनकी ONGC फाउंडेशन की तरफ से है। तो यहाँ पे ना अलग अलग है। सबसे पहले आपको मैंने जो लिंक दिया है इस तरह का होगा। यहाँ पे कैटेगरी है जनरल, OBC, SC, ST। तो आप जिस कैटेगरी में उसमें जाकर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैं जनरल की बात करूँ तो यहाँ पे आपके सामने आ गया, ठीक है। और इन्होंने कहा है कि भाई आपकी एज जो है तीस साल से कम हो, एक्सीड जो फैमिली इनकम है दो लाख से कम होनी चाहिए, जनरल कैटेगरी में हो, कोई भी अप्लाई कर सकता है। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन में या ग्रेजुएशन में जो भी आप कर रहे हो, ठीक है। बाकी कुछ चीज़ें यहाँ पे मांगी है जैसे डॉक्यूमेंट्स वगैरह, तो बस आप जाके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अप्लाई करने का भी लिंक यहीं पर ही है, आई हैव ए गाइडलाइंस पर क्लिक करके ये पे अप्लाई का लिंक्स मिल जाएगा। डिक्लेरेशन अंडरटेकिंग वो आप यहाँ पे कर देंगे। जैसे आप अप्लाई पे क्लिक करोगे एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, उसमें basic information, address, qualification, financial assistant, bank detail और अपलोड डॉक्यूमेंट्स, ये सब करने के बाद ऑफिशियली अगर आपको Scholarship मिलती है तो जो बैंक डिटेल आप यहाँ पे डालने वाले हो उस बैंक डिटेल में आपकी Scholarship चली जाएगी।
यहाँ पे आप जाओगे तो ऊपर ऑप्शन भी है, अप्लाई Scholarship का है या रिजल्ट आप जाके यहीं पे चेक कर सकते हो, कंपटीशन, फेलोशिप सब आपको यहाँ पर मिल जाएगी। एक नोट भी यहाँ पर दे रखा है, उसे पढ़ सकते हैं क्या क्या लिखी हुई है। जो इसमें लास्ट डेट है वो 30 नवंबर है, ठीक है। Scholarship जो है इंडिया के कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। कैपिटल लेटर में फॉर्म को फिल करना है and decision of the company will regard to section will be final. जो कंपनी डिसीजन लेगी वो फाइनल होगा। No correspondence on the selection process will be entered, कोई चेंजेस वगैरह यहाँ पर नहीं होंगे। बात करते हैं अपनी सेकंड लास्ट Scholarship की, जिसके बारे में मैं पहले बता चुका हूँ, टाटा कैपिटल पंख Scholarship. टाटा कैपिटल का ये फाउंडेशन है पंख के नाम से, ठीक है। उड़ान मिले जिससे स्टूडेंट्स को, तो पंख नाम यहाँ पे जोड़ा है। Scholarship सबके लिए है, यहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ वालों के लिए भी है, ग्रेजुएशन वालों के लिए भी है। बट थोड़ी सी दुख की बात क्या है, पंद्रह नवंबर लास्ट डेट है। आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, तारीख हो गई है ग्यारह, ठीक है, और कल है बारह। तो जब ये वीडियो आएगी आपके पास बारह तारीख को आएगी, तो आप समझ जाओ दो दिन बचे हैं, तो अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर देखो बारह हज़ार रुपये तक आपको मिलेगी। आपका जो फीस जा रही है ना कॉलेज में, स्कूल में, उसकी एट्टी परसेंट तक फीस अपटू ट्वेल्व थाउजेंड ये कंपनी भरेगी आपके लिए। टर्म कंडीशंस की बात करें तो यहाँ पर सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स चाहिए, ठीक है, ट्वेल्थ में, और फैमिली इनकम ढाई लाख से कम हो, बारह हज़ार तक आपकी यहाँ फीस मिलेगी। डिटेल है, बस आपको जाके अप्लाई कर देना है। बॉयज़ एंड गर्ल्स सब अप्लाई कर सकते हैं, कोई क्वेरी यहाँ पर नहीं है। चलते हम अपनी लास्ट Scholarship की तरफ, जो आती है एस बी आई फाउंडेशन की तरफ से। ये भी मैंने आपको बताई थी, बट मेरा रिमाइंड कराना फ़र्ज़ है आप सबके लिए, क्योंकि पता है आपको कि बहुत बार वीडियो सब लोग नहीं देख पाते, ठीक है ना, कुछ नए सब्सक्राइबर भी आते हैं, नए स्टूडेंट भी जुड़ते हैं, तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि भाई देखो, अगर मेरी वीडियो बनाने से सौ लोगों को ही फ़ायदा हुआ, सौ स्टूडेंट को ही फ़ायदा हुआ, तो मेरा वीडियो बनाना सक्सेसफुल हो गया। और जिनको फ़ायदा होता है ना यार, वो लोग रिप्लाई नहीं करते हैं आगे, अपना काम हो गया चलो छोड़ो। अब ज़रूर पत कहा करो ताकि और बच्चों को भी मोटिवेशन मिले कि चलिए सर की बताएगी वीडियो से इसका फ़ायदा हुआ है तो हमारा भी होगा। तो ज़रूर कमेंट इस तरह के किया कीजिए, ठीक है। S B I Asha scholarship programme for school students, यहाँ पर ना जो scholarships है वो सिक्स टू ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स के लिए है। सेवेंटी फाइव परसेंट प्रीवियस ईयर में आपके मार्क्स आए हो, जैसे आप ट्वेल्थ में हो तो इलेवेंथ में, इलेवेंथ में हो तो टेंथ में, दस हज़ार तक हर साल आपको मिलेंगे वन ईयर के। तीन लाख की फैमिली इनकम आपकी उससे कम होनी चाहिए, बस इतना ही मांगा है, बाकी जाके अप्लाई कर सकते हो। तो ये पांचों scholarships के लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए है गाइस। क्या सोच रहे हो, मौका है अप्लाई कर दो, ये मत सोचो अरे मुझे कहाँ मिलेगी, मेरा कहाँ भाग्य है, मैं तो जनरल कैटेगरी से हूँ, मैं तो ओबीसी कैटेगरी से हूँ, मैं तो एससी कैटेगरी से हूँ। ना तो कोई कैटेगरी मैटर करती है और ना ही कोई आपकी थिंकिंग मैटर करती है। मैटर करता है आपका लक, मैटर करता है आपकी रिक्वायरमेंट्स, मैटर करता है कंपनी की सोच, देन आपको मिल सकती है। तो अप्लाई करो और ऐसी मोर वीडियोस के लिए ये सब्सक्राइब का बटन है ना, इसे प्रेस कर दो और ऑल पे क्लिक कर देना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।